जो हरपीज के रोगी हैं, हरपीज आज ऐसी बीमारी हो गई है, हरपीज मैं जानता हूं कि इतनी भयानक खतरनाक रोग है और विदेशों में तो बहुत ज़्यादा है और इसके लिए कोई कारगर उपाय भी नहीं है। और आप इसके पत्तों को पीस करके उसके रस को यदि हरपीज वाली जगह पर लगा देते हैं तब भी पूरा लाभ होगा। और यदि आप इसका काढ़ा बना करके पीते हैं तो हरपीज जैसे रोग में भी पूरा का पूरा आपको भरपूर लाभ मिलेगा। ये बहुत ही अच्छा प्रयोग है। जिनको मस्कुलर प्रॉब्लम है, मांसपेशियों की कोई भी बीमारी है, Ayurveda में हालांकि अनेक तेलों का विधान है, यदि इसका रस निकाल करके, जैसे मान लीजिए कि 800 ग्राम इसका रस निकाला तो आप उसको पकाना शुरू कर दें, लगभग आधा यानी कि 400 ग्राम रह जाए, उसमें आप 200 ग्राम अधिकतम सरसों का तेल डालिए, फिर इसको धीमे आंच पर पकाइए। फिर जो बच्चे कमज़ोर हैं या जिनके अंदर मांसक्षीणता की जो मस्कुलर प्रॉब्लम शुरू हो चुकी है किसी बड़े आदमी को भी, उसको आप मालिश करिए, इससे आप देखेंगे निश्चित रूप से फर्क पड़ेगा। बहुत ही प्रभावशाली यह औषधि है। और जिनको हरपीज है वहाँ भी इसकी मालिश आप कर सकते हैं। हालांकि हरपीज के रोगियों के लिए सीधा इसका रस निचोड़ करके उसमें लगा लेना ये ज़्यादा लाभकारी है।